कुछ नेता तो जूट की मशीन की तरह हैं जब भी मूँ खोलते हैं धार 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 एके 47 की तरह बद जूट ही निकलता शुरू हो जाता है आप लोगों से जादा रेलवे के प्रति मेरा प्यार है क्योंकि मेरा तो जीवन ही उसके कारण बना है कि जो लोग अफ़ाएं भला रहे हैं कि रेलवे का प्राइवेटाइजेशन हो रहा है वो सरासर गलत है सरकार 151 प्राइवेट ट्रेनों के प्रोजेक्ट को शुरू करने जा रही है निजी कंपनियों से प्रस्ताव मांगे गए है केंदरे सरकार ने रेलवे में निजी करन की तरफ पहला बड़ा कदम उठा लिया है रेल मंत्राले ने 109 रूट्स पर यात्री ट्रेन चलाने के लिए प्राइवेट पार्टीज को इन्विटेशन दिया है इसके लिए प्राइवेट पार्टीज को 30,000 करोड का निवेश करना होगा पहली बार हेलवे में यात्री ट्रेन चलाने के लिए प्राइवेट पार्टीज को आमंत्रित किया गया है कुछ नेता तो जूटकी मशीन की तरह है जब भी मूख होडते हैं धार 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 एके 47 की तरह जूट ही निकलता शुरू हो जाता है आज आदी के बाद से कि 2014 तक 66 साल में 65 एरपोर्ट थे 65 यानि की एवरेज एक साल में एक हाईवाई यट्टा पीते चार बरसों में इक साल में 9 एरपोर्ट उडान के लिए तयार है मोदी जी की सरकार में पिछले 4 साल में सिर्फ 4 नए एरपोर्ट बने हैं और ये बात हम हावावाई ढंग से नहीं कह रहे हैं खुद मोदी जी की सरकार की जो रिपोर्ट हैं उनके हवाले से कह रहे हैं। कुरूना मरीजों की संख्या 6,97,000 से जादा हो गई है। दार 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 एके 47 की तरह जूती निकलता शुरू हो जाता है। न वहां कोई हमारी सीमा में गुसाया है, नहीं कोई गुसा हुआ है, नहीं हमारी कोई पोस्ट किसी दूसरे के कबजे में है। इस वक्त की बड़ी कबर का रुक करेंगे लेसी के पास गलवान घाती में जड़प वाली जगा से चीनी सेना एक किलो मेंटर पीछे हट गई है। दोनों सेना बाचित के बाद नई पुजीशन में आ गई है, बफर जोन बनाने पर सहमती हुई है, ये तैव हुआ है कि इसका उलंगा दोनों पक्षित नहीं करेंगे और बड़ी खबर इस वक्त आ रही है कि लेसी पर जड़प वाली जगा से चीनी सेना पीछे हटी या प पचात दिन मेरी मदद करें और जैस पचात दिन मेरी मदद करें अगज सीसमबर के नाएं कोई मेरी कमी रह जाए लांग, कोई मेरी गल्सीं ओल्टिन खालत दे कर जाए अब जिस चाहु है में एंक खडान करेंगे, खडा उकड़ खरके देश में काले धन को मिटाने के लिए नोट बंदी का फैसला लिया गया था लेकिन काला धन समाप्त होना तो दूर पुल्टो देश की अर्थरस्था ही चौपट हो गई कि इस अर्श सबसे खराब दौर से गोजर रही है वावस्ता दोरान ये राजीब कुन में कहा है नीपियाल के उपाद ध्यक्ष ने कि 75 सबसे ख़राब दोर से तवस्ता गजर रहे हैं नोक बंदी और GSM के बाद यह तमाम असदों देखने को में रही हैं कुछ देता तो जू प्रदानमंत्री मोधी जी आप गलत सवाल कर गए। उठाया और जेल में भूख हर्ताल शुरू की। उनकी भूख हर्ताल अनिश्वित कालीन हो चली। तब 40 साल के जवाहरलाल नहरू ने जेल का दौरा किया और भूख हर्ताल पर बैठे भगत सिंग और अन्य लोकों से मुलाकात की। लेकिन उस पराकर्म के बाद कश्मीर को बचाने वाले जनरल थिमया का उस समय के पुद्धान मंत्री नहरू आर उस समय के रक्षा मंत्री कृष्णा म्यानन ने बार बार अपमान किया था और इसी कलकारन जनरल थिमया को अपने पत से सम्मान के खातिर स्थिफा देना पड़ा था। 1948 में थिमया इंडिन आमी के चीफ नहीं थे एक बिटिशर जनरल रॉय बुशर इस पोस्ट पर थे। थिमया 1957 में आमी चीफ बने और इस पोस्ट पर 1961 तक रहे। जनरल थिमया ने 1948 में ना तो रिजाइन किया और ना ही रेजिगनेशन ओफर किया और ना ही नहरू ने उनका पता नहीं है आज लोगों को जानकारिया पाने का अनेक रास्ते मिल गए है अब जूठ चलता नहीं है